पूच बाजपा उमिद्वार चोधरी अब्दूलगनी ने विधान सावाच चुना के लिए नमांकन दाखिल किया शंबत दाता मर्जीत सिंपूर आज एक बड़े चन्सलाव को बाते चन्दा पाटे को जन्सलाव को वहां से निकला है पूंच पहुंचा है वह प्यार जो है जंदर मोजी के साथ है इसलिए सबका विखास और विश्वास प्रयास हो है आज पूर्देश में देखा कि जो हमारे इसलिए पूंच पूर रेजिया की भी जोगा है आज देखिए पर लोगों से यह फिल करता हूँ कि पूंच शीटी का जो बोड़ है कि देखिए लोगों का माहताउ ौपाइस को जाता है इसका जाता है निदर रेने जी को मेरी पूंच की चंता से महताँ से एपील है कि मोजिची ने वह करके देखाया है तो किसी भी पतान मंत्री ने आज तब देश के भी निगी आए उसको देखे लोगों में आज जन्सरा गुज्रा है यह लोगों का मुहबत है और मुझे अमीद है कि फच्छे सारी को लोग जो है बलत दाद में से कासे निकल कर जो है कमने का पटबादार बीचे गोशित करें लोगों ने प्रयास किया हम लोगों ने प्रयास किया लोगों बच्छों के हाथ में कंप्प्र है लफटाब है लोगों नश्चे से दूर हैं मोदी जी दुवा कर रहे हैं और वहीं दुवाट जो है आज पूछ में जो आपने कव्रीज लिए इसमें कोई भी दुराइगी बाद निया मेडिया ने कामें अच्छी तरिके से सोच समझ के अपना मद्दान करें बिना मज़ो मिनलहर्ट के खास्तों मैं यूज से ये बता करता हूँ किसी भी पॉली इंबूत पर भी जगड़ानी होने चाहिए पार्टियां अपनी अपनी है बोड मतार बोटर ने करना है जहांपूर हमारे वेल्ट बोड के जमान खड़ें मैं समयता हूँ दस से पंदरा हजार आदमी तो सिरफ वाम वरने के लिए गनीज साथ आए तो मैं समयता हूँ के गनीज साथ को इस वार MLA बनने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि यहां हिंदू, मुस्लम, सिख, इसाई, पहाड़ी, गुजर, सब तब के के लोग जो हैं गनीज साथ शामल हूए तो उन्होंने आश्वासन दिया कि हम आपको इस वार तकरिवन पंदरा हजार की लीड से आपको दिदाए तो बाकी यह जो किसी के दिल में घल्ड भेमी हो कि हिंदू होट नहीं जाएगा मैं गनीज साथ से एक बींगे हिंदू होने के नापे मैं उनसे ये वदा करता हूँ, उनको अश्वासन देता हूँ कि हम अपना जो हिंदू होट 10 से 12 हजार आप इस जोड़ी में डालेंगे और आप देखेंगे जब इवियम्स खुलेंगी तो आज कर वो जमाना नहीं है एक एक पॉरिंग बूत का डेटा जो है आपके पास आ जाता है तो आप देखना कि हिंदू समाई ने आपको कितनी वो डाली है तो मैं समयता हूँ एक पार्टी ने हमारी हमसे ये वादा किया है अब गनी जी को यहां से MLA जिता के पहुंचा हमारी सरकार बनने पर हम बो मंतरी बनाएंगे कि मैं समयता हूँ कर पुंच के अच्छे दिन आने वाले हैं गनी साब अगर मंतरी बनेंगे तो हमारे पुंच का काम है तरक्ती के काम है जितने भी काम प्रेंडिंग बढ़े हैं मैं नहीं समयता हूँ कि ओप बताने के लिए मजबूर हो जाएंगे ये काम कीजिए गनी साब ने आपके सब काम कर देने हैं मैं एक वार फिर जो जहां जो आए जो गैदरी हुई जहां जो लोग आए हर तिके के मैं उनका धन्यवाद करता हूँ कि जिन्हों ने आज खौम परने की रस्म को पूरा किया मैं इसी तरह अपील करूँगा जो पच्चीस तारी को जो हमारी हवेली कंसिटेंसी का है उसमें भी इसी तरह बढ़ चड़के इस सालें और चोधरी गनी जी को बीस हजार के मार्जन से जिताएं मैं आप लोगों से यही अपील करूँगा हमारे साथ और सिने शर्मा जी जो सर्पैंच भी है बीजेपी की सिने लेटर भी है क्या कुछ कहना जाएं कि आज चोधरी हमदर जी का नेमरेशनों फ़ाम बरना जा रहे हैं आज ही दिख्रेयर हो दिया है कि जो है पुछिस्तारी को ही आज अंबले तो वह आज ही बनते हैं जब पच्छी जानी कोड़ाएंगा आप देखेंगे कि को में पंच के है और फार्टी उता पंड़ी उन्हों को मैं सब हो मिस्ते बनाएगी मैं दनेवाद करता हूं पुछितर भाई मोधी जी का जिनों में एक होनार नेता जो एक बहुत बड़ा नेता जिसकी पुछित की अंदर बहुत बड़ी पकड़ा है उन्हों को नेते को हमें बीजी पी में दिया उस निकाज नेता आप देख सकते हैं के पनी जंद संक्या यहां पर जो है हिंदू, मुस्मिम, शिक, बहने, बोटे सभी लोग यहां पर पहुंचे हैं मैं इन लोगों को भी धन्यवाद करता हूँ, की तीवडी संक्या में यहां पहुंचे, एक में संक्या की यह जो है, आप उसका भाई चरा, आज दिखाता है, कि जिन लोगों ने, जो मजज़ के उपर जो है, जो में नेशन काफर्स हो, चाहे पीडीपी हो, वोट मांगते आप लोगोंने दिल खोल कर जो है, बार्दियतना पाडिका साथी है, मैं संक्या की इसमें कोई दोर आए नहीं है, पुंच की अवाम जो है, वो आज, बिलकर शाहना बशाना जो है, भीजापी, जिन्दावाद, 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 जिन्द बहुत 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 है कि हमारे खासकर हवेली कंसिचुएंसी के लिए क्योंकि निरिंदर बाइन मोदी जी और अमीड साधी की निर्बानी की वज़ा से यह जो मेंडिडेट मिला है इतना पावर्फुल मेंडिडेट है कि ये इन्शाला इस तफ़ा जीत कर यहां से जाएगा और अगर बाज़पा की सरकार बनी हमें तो पूरी उमेद है कि इस तफ़ा बाज़पा की सरकार बनेगी चाए कोलेशन बें बने चाए इंडिवीजिल बने तो ये पूंच में एक अजादी के बाद पहली दफ़ा ऐसा होगा कि पूंच हविली कांसिच्वेंसी घ्रास का शहर से यहां से ये मेंडेट जीत के जाएगा और आपने देखा ही होगा कि ये जो जन्सला नाना करते हुए ये बीस हजार आदमी जो आज यहां पर मुश्लिफ अलाकूं से कठे कर यहां पर इनका जो नामीनेशन का परचा जमा करवाने के लिए साथ में आया था तो वो ये एक सबूत है और यहां पर दर्शाता है कि इस तफ़ा हवेली कंसिट्वंची की जो फीख है ये बारती जन्दा पार्टी की जोली में जाएगा और इत्यास में यहाँ पर पैली दफ़ा ऐसा हो रहा है और हमें बड़ी खुशी है खासकर यहाँ पर हिंदू, मुस्लम, स्च सबने मिलकर इस कंडिडेत को अकसेप्ट किया है और सबने यहे वादा किया है कि हम इस दफ़ा इस कंडिडेत को यहां से जिताका बेजेंगे यहां से भारी एक्स्रीय से जीट कर जाएगा और बाकी सब की जो है जमानतें जबत होंगी क्योंकि जब भी कोई दुख मसीबत की गड़ी हुई और खासकर यहां पर हिंदु मुस्लिम सिक अताद के बाइचारे को इस चोदरी अब्दल गनी ने यहां काईम और दाइम रखा और यहां पर इससे पहले जो कबल यहां के मैं ले रहे हमें हमें पता है कि चालिस साथ पहले भी यहां पर इन लोगों ने मिलकर एक साज़िश रची थी कि यहां पर लोगों को आपसम लड़ाया जाए और सेंटर गूर्मेंट की प्राप्टीज को यहां पर आगज़नी करवा कि इन बरबाद करवाया था उसके बाद यहां पुंच शेर में एक वाक्या हुआ था और इसी पार्टी ने खासकर में एंसी को को होंगा इनने मिलकर यहां पर बजार में आगज़नी करवा कर हिंदू-मुस्ल सरकार और अब की बार हमारे चोधरी अब्दलगनी साथ हम खासकर में अपने को हुँँगा कि दोजार चोधना से लेकर आज तक मैं इनके साथ चलता रहा हूं इनमें किसी किसम का बेदबाव नहीं है आज देखा होगा कि सैकलर उरिजूम का यह जो लोग दवाई देते थ वो मिसाल इनने यहां पर काइम किया है यहां पर हिंदू भी बड़ी संख्या में लोग थे मिसल्मान भी थे सिख भी थे और पहाडी भी थे और गुजर भी थे तो इससे बड़ी मिसाल कहीं नहीं मिलती मैं एक दफा पुंच की जनता को खासकर वाज इस मौका पर एक यह म तोने की कोशिश करती हैं उनकी बातों में वरगलामे में इस तफ़ा ना आएं और आपने देखा होगा कि यह एक अंडेट जो है यह बिलको हिंदू-मुस्लम सिकताद वाइचारे को काईम और दाइम रखने के लिए बिलको खड़ा है और अगर किसी को कोई भी परिशानी होती है तो चोबीस घंटे इनके द्वार खुले हैं और हम जो वरकर इनके साथ इनके सपाई में तो कौनगा कि में खासकर इनका चोदरी अब्दलगानी का फिदायन भी हूँ और किसी को कोई प्राब्लम है और हमारी जी सर बताएंगे आपका नाम बताएं सार आज नामिनेशन फार्म चोदरी गनी जी ने बीजे पी की तरफ से जो है नामिनेशन के लिए जा रहे हैं वो काफी जंद सलाव उमड़ा हुआ है इसके हवाले से आप बताएंगे नहां पुंच मैं ये पहली बार है कि इतने लोगों का जंद सलाव जो है एक प्रत्याशी का नमिनेशन वर्भाने के लिए यहां पुंचा चोदरी अब्दुल गनी पुंच मैं सेंप प्रत्याशी हैं इस जंद सलाव को देखकर एक यकीन तो बनता है कि ये सीट बीजे पी जीतेगी अब इस चंद सलाव के पीछे एक कारण है कि लोगों ने भाजपा के काम को देखा है अगर हम स्कीम्स गिनना चाहें तो बड़ा मुश्कल है सभी लोगों को सब पता है कि भाजपा ने क्या क्या किया है दस साल में और लोगों को एक निश्वास बना है आपकी सपाती का औ और अब लोग जो हैं खुल के इस पार्टी के साथ जुड़ रहे हैं और पार्टी में चोदरी अबिलगनी को जो टिकट दिया यह व्यक्ति भी खुल के आया है हमारे साथ मैं परसनली जानता हूं मेरा वास्तलो रहा है और हमें उम्मीद नहीं यकीन है कि हवेली की सेट ज मैं एक स्वाल आप से और जाना हुचा हूंगा कि लगातार जो है पाई चार पाई दिन से जो है नामिनेशन फारूम बरे जा रहे हैं कम से कम दस साल के बाद यह जो होने जा रहा है फिर भी आज जो है बीजेपी की इतने गैधरिंग इतने लोग साथ में चोदरी गनी जी के साथ में चार रहे हैं तो इस पे आप क्या कहना चाहिए अजी बताएंगे जो साल आज आपने नामिनेशन फारूम बरा इसके वाले से आप बताएंगे आज उस काफला में आपने देखा होगा कितनी बढ़तरी हो चुकी है आज हर किसम का फूल इस काफला के साथ है इंडियों मुस्लम सी के ताहट जो हमें वरासित में मिला है आज आपने सही मानू में देखा होगा कि वो कितना मजबूत हो रहा है कुँछ में वोगत दूर न